फ्रेंड्स लाल्टेन बनाने के लिए हम सबसे पहले अकपार की पेपर इस्टिक बनाएंगे हमें इस तरह की आठ पेपर इस्टिक बनानी है हमारी पेपर इस्टिक बन चुकी है अब हम पेपर इस्टिक को एक छोर पर इतनी दूरी से मोडेंगे हम हमारी सभी पेपर इस्टिक को इसी नाप पर मोड लेंगे हमारी सारी पेपर इस्टिक दोनों तरफ से मुड चुकी है अब हम इने स्टैपल करेंगे दो पेपर इश्टिक को इस तरह से आपस में श्टेपल करना है इस तरह हमारे पास चार पेपर इश्टिक के जुड़े हुए सेट बन चुके है अब हम इने आपस में जोडेंगे हम इने आपस में इस तरह से जोडेंगे हमने इनको आपस में जोड़ दिया है अब हम इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे फ्रेंड्स आप स्केल से नाप कर सही दूरी पर रखते हुए जोड़ सकते है हमारी लाल टेन का धाचा बन चुका है अब हम इसके बीच में एक पेपर स्टिक को स्टैपल कर देंगे हमारा धाचा पूरा कंप्लीट हो चुका है अब हम काले कलर के ग्लेज़ पेपर के तुकड़े काटेंगे टुकड़ा हम हमारी लाल टेन के धाचे पर रख कर देख लेंगे यह सही नापका है हम इस तरह के आठ टुकड़े काट लेंगे फिर एक कागज के टुकड़े को इस तरह से मोड़ते हुए फोल्ड करेंगे इस फोल्ड की हुई कागज के टुकड़े पर हम पैन से इस तरह से दिया, श्टार और डायमंड की कटिंग का डिजाइन बनाएंगे फिर इसे कैंची से काट लेंगे फ्रेंड्स हमारी पेपर की कटिंग हो चुकी है इस तरह हम सभी आठो कागज को पैन से डिजाइन बना कर काट लेंगे अब हम इसमें सैलो टेप से पीले कलर की पनी के टुकड़े काट कर चिपकाएंगे ताकि ये कटी हुई जाली पूरी तरह ढग जाए हमने सभी आठो कागजों पर इस तरह पनी को चिपका लिया है अब इन पनी लगे हुए कागजों को हम हमारी लाल्टेन के ढाचे पर फैवी कॉल से चिपका देंगे हमने सभी काले कागज के टुकड़े हमारी लाल्टेन के ढाचे पर चिपका लिये है अब हम लाल्टेन के किनारे पर पीले कलर की पट्टियां काट कर चिपका देंगे पट्टियां चिपकाने के बाद एक पीले कलर का कागज का टुकड़ा काटेंगे और उसे लाल्टेन के नीचे वाले हिस्से में इस तरह डिजाइन काट कर और उसके पीछे लाल कागज की पन्नी लगा कर चिपका देंगे हमारी लाल्टेन काफी तयार हो चुगी है अब हम इसके बीच वाले हिस्से पर सुनहरे कागज की बट्टियां काट कर चिपका देंगे ताकि ये और सुन्दर दिखे फ्रेंड्स अब हमारी लालटेन पूरी तरह तयार हो चुगे है इसे लटकाने के लिए हम इसमें एक हैंडल लगाएंगे उसके लिए हम पेपर को रोल करके और फिर उसे काट कर और स्टैपल कर देंगे अब हम इसमें बलब और होल्डर भी लगा देंगे फ्रेंड्स ये आधावाण का LED बलब है दिवाली लालटेन को लटकाने के लिए हम इसमें एक धागा लगा देंगे फ्रेंड्स अब हम हमारी लालटेन को जला कर देखते हैं वो कैसी लगती है तो फ्रेंड्स देखिए हमारे लाल्टन कितनी सुन्दर लग रही है अब हम लाइट को आफ करके देखते हैं अगर हम इसे थोड़ा अधेरे में लगाते हैं तो ये और भी ज़्यादा खुबसूरत दिखाई देती है फ्रेंड्स आप इसे घर के कोने में भी रख सकते हैं वहाँ इसे जमीन पर भी रखा जा सकता है ये वहाँ भी बहुत सुन्दर दिखाई देगी फ्रेंड्स आपको लाल्टन कैसी लगी कमेट करके अवश्य बताए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो करप्या लाइक और कमेट करके जरूर बताए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो करप्या हमें सब्सक्राइब भी कर लें हम इसी तरह के वीडियो आगे भी लाते रहेंगे वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू